Raipur से खबर, Chhattisgarh में नए बदलावों के साथ स्कूल खुल गए। किसी स्कूल में नहीं हुई असेंबली प्रेयर। हर कक्षा के कोर्स में 30% सिलेबस जो है उसे कम किया गया है। किसी स्कूल में असेंबली पे प्रेयर जो है वो नहीं कराए गए, क्योंकि वहां पर सारे बच्चे एक साथ इकट्ठा होते हैं और सोशल डिस्टेंसिंग का ध्यान रखते हुए प्रेयर असेंबली नहीं कराई गई। 30% सिलेबस को कम किया गया है। कोरोना गाइडलाइन के साथ संचालित की जा रही हैं क्लासेस। Chhattisgarh में नए बदलावों के साथ स्कूलों को खोला गया है। किसी स्कूल में असेंबली प्रेयर नहीं कराई गई है और हर कक्षा के कोर्स में 30% सिलेबस को कम भी किया गया है। 4 राज्यों में आज से स्कूल खुल गए हैं। कोविड प्रोटोकॉल का सख्ती से पालन करने के निर्देश दिए गए हैं। आपको बता दें कि पंजाब, Uttarakhand, Jharkhand और Chhattisgarh में स्कूलों को खोल दिया गया है। पंजाब में सभी कक्षाएं आज से शुरू हो गई हैं। Uttarakhand सरकार ने स्कूल खोलने की इजाजत दी है, लेकिन अभी स्कूल नहीं खुले। Chhattisgarh में भी आज से स्कूल खुल चुके हैं। स्कूलों को कोविड नियमों के पालन की सख्त हिदायत दी गई है। राज्य सरकारों ने स्कूल शुरू करने का लिया फैसला। Chhattisgarh में भी आज से स्कूल खुल चुके हैं। असेंबली प्रेयर जो है वो नहीं कराई गई, क्योंकि वहां पर सारे बच्चे एक साथ इकट्ठा होते हैं और सोशल डिस्टेंसिंग को ध्यान में रखते हुए असेंबली प्रेयर नहीं कराई जा रही। क्लासेस में भी जो सेटिंग अरेंजमेंट्स है वो इस हिसाब से किए गए हैं कि सोशल डिस्टेंसिंग का भरपूर पालन हो सके। गेट पर ही थर्मोमीटर से टेम्परेचर को चेक करना, सैनिटाइजर का इस्तेमाल, मास्क। 4 राज्यों में आज से स्कूल खुल गए हैं। Uttarakhand में, Chhattisgarh में, Jharkhand में और पंजाब में। 4 राज्यों में खुले स्कूल और किसी भी स्कूल में नहीं हुई असेंबली प्रेयर। Chhattisgarh में नए बदलावों के साथ स्कूल खोल दिए गए हैं। सेटिंग अरेंजमेंट्स 2 गज दूरी के साथ किया गया है। मास्क लगाना बेहद अनिवार्य है। आप तस्वीरों में यहाँ पर देख सकते हैं कि जो अध्यापक हैं वो भी मास्क लगाए हुए हैं और जो बच्चे हैं वो भी मास्क का इस्तेमाल कर रहे हैं। सैनिटाइजर का इस्तेमाल स्कूल गेट पर भी किया जा रहा है। साथ ही साथ बच्चों को भी बोला जा रहा है कि आप अपने पास सैनिटाइजर को रखें।
और ये तस्वीरें हम आपको लगातार दिखा रहे हैं। आज से 4 राज्यों में स्कूल खोल दिए गए हैं। हालांकि तीसरी लहर आने वाली है और उसको भी यहाँ पर खास ख्याल रखा जा रहा है। तैयारियों का जायजा लेने के लिए अलग अलग राज्यों से हमारे संवाददाता हमारे साथ जुड़े हुए हैं। सबसे पहले हम रायपुर चलेंगे, जहां पर रोहित, आपसे जानना चाहूंगी मैं, आज से स्कूल खोल दिए गए हैं, किस तरीके से स्कूलों को खोला जा रहा है, क्योंकि बच्चों के साथ रिस्क है ये। रोहित, आवाज आ रही है आपको?
साउंड चेक कीजिए एक बार, आवाज प्रॉपर नहीं आ पा रही है।
रोहित, आपकी आवाज हम तक पहुंच पा रही है, आप अपनी बात पूरी कर सकते हैं।
जी बिल्कुल, छत्तीसगढ़ में आज से स्कूल को खोल दिया गया है। फिलहाल 10वीं और 12वीं के लिए स्कूलों का संचालन अब ऑफलाइन मोड पर कराया जाएगा। सुबह से ही स्कूलों पे बच्चे पहुंचे। स्कूलों में इस बार मॉर्निंग प्रेयर की असेंबली जो होती है उसको नहीं किया जाएगा। साथ ही साथ जो बच्चे वहां पे स्कूल पे पहुंच रहे हैं उनके शुरुआती दौर में गेट से एंट्री करने से पहले उनकी थर्मल स्कैनिंग की जाएगी। इसके साथ साथ मास्क और सैनिटाइजर उनके लिए अनिवार्य कर दिया है कि हर बच्चे के पास मास्क और सैनिटाइजर पर्याप्त मात्रा में हो। सैनिटाइजर की व्यवस्था की गई है स्कूल कैंपस में, कक्षाओं के बाहर जो है सैनिटाइजेशन की रखे गई है। उसके साथ साथ सरकार ने 260 लोग की टीम का भी गठन किया है, जो कि अनेकों स्कूल में, सरकारी और निजी स्कूलों में जाकर ये चीज देखेंगे कि कोरोना गाइडलाइंस का कितना पालन करवाया जा रहा है। इसके साथ ही आज छत्तीसगढ़ में 10वीं और 12वीं के लिए फिलहाल तो स्कूल खोल दिए गए हैं।
जी।
जल्द ही हम देख सकते हैं कक्षा 8वीं के लिए भी स्कूल खोले जाएंगे। जी
आपसे रोहित मैं जानना चाहूंगी, क्या वाकई पालन हो पा रहा है ये जो कोरोना प्रोटोकॉल्स हैं, सैनिटाइजर है, मास्क है, सोशल डिस्टेंसिंग है, क्या वाकई इनका पालन किया जा रहा है सख्ती से? क्योंकि बच्चों के साथ बहुत ज्यादा एक कहते हैं उनको जानकारी भी देना बहुत जरूरी है कोरोना को लेकर, तो इस तरीके से किस तरीके से काम किया जा रहा है?
देखिए, इससे पहले पूर्व मार्च के महीने में जब स्कूल और कॉलेजेस खुले थे तो हमने देखा था कि पहले हफ्ते में इसको लेकर प्रॉपर तरीके से जो तैयारियां थे वो की गई थी और प्रॉपर उस तैयारियां के साथ ही जो स्कूल कॉलेजेस उसको खोला गया था, तो उस समय ये पालन होते नजर आ रहा था। लेकिन अब आज की बात करते हैं तो आज सुबह में पहला दिन है, आज 10वीं और 12वीं के छात्र स्कूलों में पहुंचे हैं।
जी
तो स्कूलों में जो हाल बेहाल था क्योंकि थर्मल स्कैनिंग के लिए पहले दिन था तो टीचर्स उपलब्ध नहीं थे, टीचर बाहर खड़े नहीं नजर नहीं आ रहे थे। लेकिन कहीं ना कहीं इसको लेकर तैयारियां की जा रही है। कुछ देर बाद जो बड़ी संख्या में स्टूडेंट पहुंचने लगे स्कूलों में तो थर्मल स्कैनिंग की व्यवस्था की गई। साथ ही साथ जो सोशल डिस्टेंसिंग है उसका पालन होता भी नजर आ रहा है। स्कूलों के अंदर कक्षाएं हैं उसमें 50% क्षमता के साथ बच्चों को बैठाया जा रहा है, यानी कि अगर कोई कक्षा में 50 बच्चे बैठने की व्यवस्था है तो उसमें सिर्फ 25 बच्चों को बैठाया जा रहा है। तो कहीं ना कहीं आज पहले दिन तो मिला जुला हम कह सकते हैं कि देखने को मिला। आगे इसको लेकर तैयारी बेहतर करने का बात स्कूल प्रशासन और प्रशासन और सरकार भी कर रही है कि जल्दी इसको लेकर पूरे प्रॉपर तैयारियां कर दी जाएंगी। दूसरे दिन से जो स्कूलों में जो आज थोड़ी बहुत अव्यवस्था दिखी उसको सुधार लिया जाएगा।
जी रोहित, बिल्कुल देखना होगा कि किस तरीके से काम किया जाता है।
जल्दी इसको लेकर तैयारी।
विनोद जी हमारे साथ जुड़े हुए हैं जो कि ब्यूरो चीफ हैं पंजाब से। विनोद जी, आपसे जानना चाहेंगे, बात अगर हम करें पंजाब की, पंजाब में भी आज से स्कूल खोल दिए गए हैं, किस तरीके से, किन तैयारियों के साथ स्कूलों को खोला गया?
जैसे अगर पंजाब में बात की जाए तो पंजाब में 26 जुलाई से आदेश कर दिए गए थे कि 10वीं और 12वीं के स्कूलों को खोल दिया जाए और आज सोमवार से 10वीं और 12वीं के स्कूल को खोल दिया गया, क्योंकि उन्हीं स्कूलों को खोला जाएगा जिनमें शिक्षक और कर्मचारी की दोनों डोज लग चुकी होंगी और साथ के साथ पूरी सैनिटाइजर के साथ, मास्क के साथ और प्रॉपर डिस्टेंस जो सोशल डिस्टेंसिंग है उनके साथ स्कूलों में आने की अनुमति है, पूरे कोविड नियमों की अपनाने की अनुमति है।
जी।
अगर कोई इस तरह का स्कूल इस तरह की को अनुशासन को नहीं अपनाता है तो उन स्कूलों पर कार्रवाई भी की जाएगी। दूसरे साथ अगर कोरोना की दर में अगर गिरावट आती है या सोशल डिस्टेंस के साथ स्कूल खोलने के बाद स्कूलों के अंदर कोई दिक्कत नहीं आती तो जो छोटी क्लासें हैं, छोटी कक्षाओं को भी खोल दिया जाएगा।
जी
जी।
जी अंकित, आपसे जानना चाहेंगे, Uttarakhand में भी आज से स्कूल खोल दिए गए हैं, क्या कुछ जानकारी है किस तरीके से स्कूलों में बच्चों की सुरक्षा को लेकर इंतजामात किए गए हैं, किस तरीके से वहां पर तैयारियां की गई हैं?
बिल्कुल यशी, Uttarakhand में भी स्कूलों को खोल दिया गया है। Uttarakhand की अगर हम व्यवस्था की बात करें तो फिलहाल शुरुआती तौर पर 9वीं कक्षा से 12वीं कक्षा तक के बच्चों की स्कूल क्लासें जो है वो संचालित की जाएगी।
जी
इसके साथ ही साथ जो कोविड प्रोटोकॉल होगा उसका भी आपको स्कूल को जो अनुपालन है उसका करना सुनिश्चित होगा। इसके साथ ही साथ प्रशासन की ओर से अलग अलग टीमें बनाई गई है जो कि ये सुनिश्चित करेगी कि किसी प्रकार से जो कोविड प्रोटोकॉल है उसका उल्लंघन ना हो सके, और अगर ऐसा कोई स्कूल करता है तो उसके खिलाफ अनुशासनात्मक कार्रवाई की जाएगी।
जी
अब जैसे अगर जाता हम व्यवस्थाओं की बात करें, आज Uttarakhand में स्कूलें खुल चुके हैं। पहले दिन हमने देखा कि थोड़ी जो व्यवस्था है वो काफी हद तक चाक चौबंद है, और चाहे वो सैनिटाइजर की बात हो या थर्मल स्क्रीनिंग की बात हो, इसके अलावा जो सोशल डिस्टेंसिंग की बात हो, तो ये सब व्यवस्था भी हमने फिलहाल स्कूलों में देखी है।
जी
लेकिन अधिकांश जो हमने पिछली व्यवस्था में देखा कि फिलहाल 4 से 5 दिन या हफ्ता भर तो स्कूलों में व्यवस्थाएं रहती है, लेकिन फिर धीरे धीरे करके ये व्यवस्थाएं कहीं ना कहीं खो सी जाती है। तो ऐसी अभी आज की अगर हम बात करते हैं तो अभी फिलहाल स्कूल खुल चुके हैं।
जी
स्कूलों में बच्चों की वो संख्या नहीं देखने को मिल रही है जिसकी की उम्मीद की जा रही थी, क्योंकि अभिभावकों में अभी भी अपने नौनिहालों के जान को लेकर के अभी भी डर जो है वो है। और Uttarakhand में अभी हाल ही में एक नौनिहाल में 12 साल के बच्चे में कोविड की पुष्टि हुई है। तो इस तरीके से जो ये एका दुक्का करके, और अभी अगर ये आपने देखा होगा कि जो कोविड के जो मामले हैं वो भी अभी धीरे धीरे करके बढ़ने लग गए। चाहे केरला की बात करें, चाहे हम अन्य।
अंकित, इस पर मैं आपसे बात करूंगी, इससे आपसे और भी जानकारी लूंगी, लेकिन उससे पहले स्वाति मैं आपके पास आऊंगी। भोपाल की अगर हम बात करें, Madhya Pradesh की अगर हम बात करें, तो क्या अपडेट है स्कूल खोलने को लेकर?
देखिए, यहाँ पर 26 जुलाई से ही जो है मुख्यमंत्री शिवराज सिंह चौहान ने आदेश दे दिए, जारी कर दिए थे कि 11वीं और 12वीं के जो है वो स्कूल यहाँ पर खुलेंगे और उसी हिसाब से जो है यहाँ पर स्कूल भी खुलने स्टार्ट हो गए हैं। मैं आपको बता दूं कि पूरी तरीके से कोविड जो गाइडलाइंस है उसका पालन जरूर किया जा रहा है, लेकिन ये बात देखने वाली होगी क्योंकि लगातार जिस तरीके से कोरोना के केसेस अब फिर से बढ़ने लग गए हैं तो और बच्चों के लिए अभी वैक्सीन आई नहीं है। सरकार जरूर कह रही है कि सितंबर से हम बच्चों को वैक्सीन लगाना स्टार्ट करेंगे, तो ऐसे में ऐसी स्थिति में जो डिसीजन लिया गया है कहीं ये घातक ना साबित हो जाए।
जी
हालांकि मध्य प्रदेश सरकार ये जरूर कह रही है कि 15 अगस्त तक हम इसको जरूर देखेंगे, इस पर पूरी तरीके से निगरानी रखेंगे। अगर केसेस बढ़ते हैं या फिर किसी तरीके से या फिर बच्चों में अगर ये सारा संक्रमण।
जी, इसका मतलब है कि मध्य प्रदेश में अभी संशय बरकरार है स्वाति, अभी ये कहा नहीं जा सकता कि स्कूल खुलेंगे या नहीं खुलेंगे। ब्यूरो चीफ हमारे साथ विनोद जी लगातार जुड़े हुए हैं चंडीगढ़ से। विनोद जी, आपसे जानना चाहूंगी मैं, पंजाब की अगर बात करें, केसेस अब बढ़ने लगे हैं, आपके हिसाब से स्कूल खोले जा रहे हैं, कितना सही कितना गलत?
जी, अगर पंजाब में स्कूलों की बात की जाती है तो पंजाब में स्कूल खोलना अभी तक जायज नहीं है, क्योंकि यहाँ पर सोशल डिस्टेंसिंग को लेकर या कोरोना के वैक्सीन को लेकर अभी प्रॉपर जो प्रबंध हुए वो नहीं हो पाए हैं।
जी
स्कूलों के अंदर बच्चों की बात की जाए, बच्चों के लिए सोशल डिस्टेंसिंग क्या लंबे समय के बाद स्कूलों में मिलेंगे तो कहीं ना कहीं उनकी सोशल डिस्टेंसिंग की बात की जाए या कुछ भी, वो कहीं नहीं होगी। अभी एक फिलहाल मामला Haryana से आया था, Haryana में स्कूल खोले गए तो एक ही स्कूल के अंदर 6 बच्चे कोरोना पॉजिटिव निकले, तो कहीं ना कहीं बच्चों के लिए बात की जाती है तो बच्चों के लिए घातक सिद्ध होगा। और बात की जाए कोरोना के अंदर तो स्कूलों के अंदर साथ अभिभावकों की अनुमति लेना जरूरी है। जी।
जी, आप बिल्कुल। अंकित, आपसे जानना चाहेंगे, Uttarakhand में भी बढ़ते केस लगातार बढ़ रहे हैं, जिसका जिक्र अभी आप थोड़ी देर पहले कर रहे थे कि केस बढ़ रहे हैं, फिर से एक तेजी देखने को मिल रही है। उसके बाद ऐसे में स्कूल खोलना कितना सही फैसला है, क्योंकि चारधाम यात्रा अभी भी बंद चल रही है?
जी, ये अपने आप में एक चौंका देने वाला फैसला जरूर है सरकार का, लेकिन सरकार का कहना है कि हमें जान बचाने के साथ साथ जो है बच्चे का भविष्य भी देखना होगा। तो अब पिछले 2 साल से तो आप देख रहे हैं कि किस तरीके से स्कूलों को बंद रखा गया है। अब अगर हम वर्तमान व्यवस्था की बात की जाए तो इस समय धीरे धीरे करके केसेस जो है वो बढ़ने लग गए हैं। तो ऐसे में अभिभावकों की चिंता जो है वो काफी हद तक जायज है। और दूसरी बात यह है कि अभिभावक संघ या जो पेरेंट्स हैं वो फिलहाल अभी बच्चे को स्कूल भेजने के पक्ष में नहीं है।
जी अंकित, हाँ, ये भी एक बड़ा सवाल है कि पेरेंट्स कैसे मान रहे हैं, पेरेंट्स कैसे भेज रहे होंगे कि बच्चों को स्कूल जो है वो जाना है नहीं जाना है, क्योंकि बहुत से ऐसे पेरेंट्स हैं, या मैं अपने आसपास के भी लोगों की बात करूं तो वो अभी अलाउ नहीं करेंगे हम अपने बच्चों को स्कूल भेजेंगे।
हालांकि सरकार का कहना ये
तो स्कूल खोलने का फैसला मुझे लगता है कि शायद काफी जल्दबाजी में ले लिया गया है।
अब ऐसा कह सकते हैं जैसे, क्योंकि अधिकांश जो चाहे हमारा अभिभावक संघ हो या अन्य पेरेंट्स हो, एक ऐसा नहीं है कि सारी पेरेंट्स जो है अपने बच्चों को भेजने से कतरा रहे हैं, पर जो भेज रहे हैं उनकी संख्या काफी हद तक कम है। अगर 100 में से अगर हम बात करें तो 10 से 15% जो पेरेंट्स हैं वो अब अपने बच्चों को भेजने के पक्ष में है, लेकिन उनके अंदर भी डर है।
जी जी अंकित, देखना होगा इसमें क्या कुछ होता है।
तो
फिलहाल पेरेंट्स मानते हैं या नहीं मानते हैं, कितनी संख्या बच्चों की पहुंचती है स्कूल। स्वाति, आपसे जानना चाहेंगे, जिस तरीके से मध्य प्रदेश में आपने बताया कि अभी फिलहाल के लिए स्कूल नहीं खोले जाने या इस पर फैसला लिया जाना चाहिए, लेकिन आपके हिसाब से आपको क्या लगता है कि मध्य प्रदेश की अभी ऐसी स्थिति है कि स्कूलों को खोला जाना चाहिए?
देखिए, ऐसा है कि जैसे अगर गर्भवती जो महिलाएं थी उनके लिए अगर वैक्सीन आप लोगों ने अगर स्टार्ट कर दी थी, तो उसी हिसाब से अगर आप बच्चों के स्कूल आपको खोलने हैं तो सबसे पहले बच्चों का वैक्सीनेशन करना भी जरूरी था, क्योंकि हर एक पेरेंट्स के लिए कुछ और मायने कुछ रखता हो नहीं रखता हो, लेकिन अपना बच्चा जरूर मायने रखता है। भले ही सरकार स्कूल खोलने के इसमें है, अभी 11वीं 12वीं के स्कूल खोले हुए हैं और उसके साथ साथ जो है 15 अगस्त के बाद अगर कंडीशन अच्छी रही तो उसके बाद भी स्कूल खोलने पर पूरा विचार किया जाएगा, जिसमें 6वीं से लेके 8वीं तक के 9वीं तक के स्कूल खुलने की बात कही गई है।
जी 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 जी
लेकिन कोई भी पेरेंट्स हो, कोई भी अभिभावक हो, वो ये जरूर चाहेगा कि अपना बच्चा सुरक्षित रहे। तो इसी हिसाब से सरकार अगर
जी स्वाति, बिल्कुल कहीं ना कहीं उम्मीद करते हैं कि अभी फिलहाल मध्य प्रदेश में स्कूल नहीं खोले जाएंगे। फिलहाल आप सभी का बहुत बहुत शुक्रिया तमाम जानकारी के लिए। और यहाँ पर हम बात कर रहे हैं स्कूल चले हम, जिस तरीके से 4 राज्यों में स्कूल खोल दिए गए हैं, हालांकि केसेस एक बार फिर बढ़ने लगे हैं, लेकिन कहा जा रहा है कि सोशल डिस्टेंसिंग के साथ हम स्कूल को खोलेंगे, सोशल डिस्टेंसिंग के साथ बच्चों को बैठाया जाएगा। जो असेंबली प्रेयर्स है वो छत्तीसगढ़ में कई स्कूल जो है वहां नहीं कराएगा क्योंकि बच्चे एक साथ इकट्ठा होते, भले ही गाइडलाइंस का पालन किया जा रहा हो, लेकिन सवाल ये जरूर लाजमी है कि क्या इस वक्त स्कूल खोलना बहुत जरूरी है या फिर कोरोना के नियमों का पालन करना बहुत जरूरी है। वक्त हो गया छोटे से ब्रेक का, जल हाजिर होता है।
आप देख रहे हैं के Knews, खबरों का सारथी।
अगर कोरोना महामारी के चलते आपके या आपके किसी जान पहचान के परिवार में कोरोना से मृत्यु हुई है तो आप हिम्मत ना हारें। दिल्ली सरकार आपके साथ खड़ी है। कोविड से अपनों को खोने वाले परिवारों के लिए दिल्ली सरकार ने मुख्यमंत्री कोविड-19 परिवार आर्थिक सहायता योजना शुरू की है। इससे आप दो तरह से सहायता प्राप्त कर सकते हैं। मासिक आर्थिक सहायता, कोविड से जिन्होंने अपने परिवारों में कमाने वालों को खोया है उन्हें हर महीने 2,500 रुपए की आर्थिक सहायता दी जाएगी। एक मुश्त सहायता, कोविड में अगर आपके परिवार में किसी की भी मृत्यु हुई है तो आप 50,000 रुपए की एक मुश्त अनुग्रह सहायता राशि पा सकते हैं। विस्तृत जानकारी और आवेदन के लिए आप edistrict.delhigovernment.nic.in पर लॉगिन करें। दिल्ली सरकार है आपके साथ।
आप।